Hello everyone, welcome to the official channel of VECTOR EDUCATORS. This is Neelam and today we are going to discuss error detection. So शुरू करते हैं आज का session. As per the direction, the sentence has been broken up into four different parts. मतलब कि जो दिया हुआ सेंटेंस होगा, जो क्वेश्चन होगा, ये फोर डिफरेंट पार्ट्स में ब्रेक किया हुआ होगा। The error if any will be in any one part of the sentence. मतलब कि जो एरर होगा वो किसी एक पार्ट में होगा। Select the option which contains the part of the sentence which has an error and as a answer आपको ऐसा पार्ट सिलेक्ट करना है या ऐसा ऑप्शन सिलेक्ट करना है जिस ऑप्शन में, जिस पार्ट में एरर होगा। एंड ये जो एरर होगा ये स्पेलिंग, ग्रामेटिकल या कंटेक्चुअल किसी भी तरीके का एरर हो सकता है। So let's proceed forward. And here is your first question. As you can see, this question, this sentence has been divided into four parts, that is A, B, C and D. And आपको यहाँ पर बताना है कि इसके कौन से पार्ट में एरर है। सो आपके पास यहाँ पर दो मिनट है एंड आप डिसाइड कीजिए कि यहाँ पर एरर कौन से पार्ट में होगा, then we will discuss. So I hope सभी को आंसर मिल चुका है। Let's check. The child along with his parents were waiting for the program to begin. And यहाँ पर अगर बात करें, द चाइल्ड यहाँ पर फर्स्ट सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट वन, एंड सब्जेक्ट टू यहाँ पर है हिज पेरेंट्स। एंड हमने यहाँ पर देखा है कि दोनों जो सब्जेक्ट है ये दोनों सब्जेक्ट कनेक्टेड है इस फ्रेज से, अलोंग विथ से। एंड जब भी दो सब्जेक्ट कनेक्ट होते हैं अलोंग विथ से, तब जो वर्ब आती है ना, ये वर्ब हमेशा फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है। एंड यहाँ पर जो फर्स्ट सब्जेक्ट है वो है the child, and the child यहाँ पर बिल्कुल सिंगुलर सब्जेक्ट है, सो वर्ब भी सिंगुलर होगा, क्योंकि हमेशा याद रखना है कि वर्ब किसी न किसी सब्जेक्ट के लिए यूज किया जाता है। एंड यहाँ पर ये जो एरर है ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का है कि ये जो वर्ब है ये सब्जेक्ट के साथ एग्री नहीं कर रहा है, क्योंकि एक रूल ही है ये कि जब दो सब्जेक्ट कनेक्ट होंगे अलोंग विथ से, या हम कह सकते हैं जब भी दो सब्जेक्ट कनेक्ट होते हैं अलोंग विथ से या विथ से या टुगेदर या टुगेदर विथ, या एज वेल एज या लाइक, अनलाइक, और भी बहुत सारे फ्रेजेस एंड वर्ड्स है, लाइक, अनलाइक, देन बिसाइड्स है या हाँ besides, then addition to, in addition to हो जाएगा ये, in addition to, then and not या नो लेस देन, ये जितने भी यहाँ पर ये फ्रेजेस या वर्ड्स मैंने लिखे हैं, जब भी इनसे दो सब्जेक्ट कनेक्ट होते हैं तो जो वर्ब होती है ना, ये वर्ब हमेशा फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है, मतलब कि सब्जेक्ट वन के अकॉर्डिंग। हमें ये नहीं देखना होता है कि पहला सब्जेक्ट और दूसरा सब्जेक्ट मिलकर कितना बन रहा है, क्योंकि चाइल्ड और पेरेंट्स अगर बात करेंगे तो ये तो प्लूरल बन जाएगा, लेकिन हमें हमेशा यहाँ पर देखना है कि जब भी इन फ्रेजेस या वर्ड से कोई दो सब्जेक्ट जुड़ते हैं तब जो वर्ब होती है ये हमेशा फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होती है। सो चाइल्ड सिंगुलर होने की वजह से यहाँ पर ये जो वर्ब होगा ये भी सिंगुलर होगा, मतलब कि जो एरर है ये बी पार्ट में है। सो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question देखते हैं। So let's check guys, the BJP has made significantly inroads in the state which has, uh, sorry, which was evident in the recent local body election. So यहाँ पर बोला जा रहा है द बीजेपी, देखिए बीजेपी एक, अ, पार्टी का नाम है, इसीलिए यहाँ पर द का यूज किया गया है। हमेशा, अ, बीजेपी या कांग्रेस सभी ये जो पार्टीज होती है सभी के आगे द का यूज किया जाता है, आर्टिकल द का। हैज मेड सिग्निफिकेंटली इनरोड्स, अगर बात करें यहाँ पर इनरोड्स की, इनरोड्स एक नाउन है, ओके, एंड नाउन के पहले हमेशा एडजेक्टिव आएगा, एंड ये तो यहाँ पर एडवर्ब का काम कर रहा है तो ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। एंड इसके एडजेक्टिव की फॉर्म की अगर बात करेंगे, एडजेक्टिव फॉर्म की, तो ये हो जाएगा सिग्निफिकेंट, बिकॉज नाउन है एंड नाउन को क्वालिफाई करने वाला वर्ड यहाँ पर एडजेक्टिव कहलाता है, so it should be significant inroads. Inroads मतलब होता है कि दखल अंदाजी करना, या हम कह सकते हैं कि सडन इवेजन या रेड कर देना या अत्यधिक प्रभावित कर देना, इसे हम कहते हैं इनरोड्स। सो ये एक नाउन है एंड नाउन को क्वालिफाई करने वाला वर्ड यहाँ पर एडजेक्टिव होता है, ना कि adverb, so it should be significant. यानी जैसे कि मैंने यहाँ पर ये भी एक रूल बता दिया कि जितनी भी ये पार्टीज होती है, मतलब कि पॉलिटिकल पार्टीज होती है, सभी के पहले आर्टिकल द का यूज किया जाता है। सो इन दी स्टेट में विच वॉज एविडेंट, जिस ये इसका क्या था, एविडेंट था in the recent local body election. So यहाँ पर जो एरर है ये ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर ए में है। Next question, so let's check guys the geographically selective alliance. यहाँ पर यहाँ तक तो बिल्कुल सही ऑफ दी कांग्रेस। देखिए कांग्रेस यहाँ पर अगेन पार्टी है पॉलिटिकल, तो यहाँ पर द का यूज किया है। The geographically selective alliance of the Congress यहाँ तक तो बिल्कुल सही है। And the left front is difficult, ये डिफिकल्ट है, यहाँ तक भी सही है। टू इम्प्लीमेंट, टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म किस पर, ऑन दी ग्राउंड्स। अब यहाँ पर देखिए एरर जो होगा ये सी पार्ट में होगा, it should be on the ground होना चाहिए, ना कि ग्राउंड्स होना चाहिए, क्योंकि एक होता है ऑन दी ग्राउंड्स And on the grounds का मतलब यहाँ पर होगा कि फॉर द रीजन, हम कह सकते हैं फॉर द रीजन दैट, मतलब इस वजह से या इस बेस पर कहते हैं ना, ऑन द ग्राउंड्स मतलब इस, इस पर बेस्ड है या इस वजह से, इस तरीके से। सो यहाँ पर ऑन द ग्राउंड्स नहीं होगा, यहाँ पर होगा on the ground. And on the ground का मतलब यहाँ पर होता है ऐसी जगह, in a place where real practical work is done, जहाँ पर रियल प्रैक्टिकल काम किया जा सकता है। बात इसकी की जा रही है यहाँ पर, है ना, कि ये जो सेलेक्टिव अलायंस है कांग्रेस का and the left front is difficult to implement, implement करना, इंप्लीमेंट करने की बात की जा रही है, इसे लागू करने की बात की जा रही है। ऑन द ग्राउंड मतलब इसे प्रैक्टिकली हम इंप्लीमेंट नहीं की जा कर सकते, ऐसी बात यहाँ पर की जा रही है। And might end up opening new avenues. तो यहाँ पर जो सही फ्रेज होगा ये होगा on the ground, on the grounds नहीं, क्योंकि ऑन द ग्राउंड्स का मतलब होता है for the reason that. So error यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में होगा। Next question.
So let's check guys, India has vaccinating millions of young children. Okay, यहाँ पर अगर बात करें इंडिया हैज वैक्सीनेटिंग, वैक्सीनेशन देखिए हैज के साथ तो कभी वैक्सीनेटिंग आता नहीं है, हमेशा याद रखना है हैज के साथ, हैव के साथ एंड हैड के साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज की जाती है। सो, यहाँ पर तो कुछ ना कुछ गड़बड़ है, एक बार सेंटेंस को कंप्लीटली पढ़ लेते हैं तो हमें समझ में आ जाएगा। India has vaccinating millions of young children with a variety of vaccines each year. तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि इंडिया हर साल मिलियंस ऑफ यंग बच्चों को ये वैक्सीन्स, अ, देती आई है, वैक्सीन्स ओके वैक्सीनेट करती आई है, ऐसा यहाँ पर सेंस आ रहा है। एंड यहाँ पर हैज तो हैज के साथ वैक्सीनेटिंग बिल्कुल नहीं आएगा, यहाँ पर लग जाएगा हैज बीन वैक्सीनेटिंग, क्योंकि हैज, हैव या हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। एंड यहाँ पर ये गलत भी है क्योंकि सेंस क्या बन रहा है कि इंडिया हर साल इतने बच्चों को वैक्सीनेट करती आई है and hence has the entire system in place to roll out any new vaccine under universal immunization program. मतलब कि हर साल इतने बच्चों का वैक्सीनेशन करती हुई आई है, एंड हर साल मतलब करती है। अगर हैज के साथ वैक्सीनेटेड अगर सपोज यहाँ पर लगा देते हैज वैक्सीनेटेड, तो इसका मतलब ये जो सेंटेंस होता ये प्रेजेंट परफेक्ट में बन जाता, मतलब कि इंडिया ने वैक्सीनेशन किया है, किया है नहीं, हर साल करती आई है, ऐसा सेंस बोला है ना, ईच ईयर की बात की जा रही है, इसलिए यहाँ पर जो, अ, सही आंसर होगा वो होगा has been vaccinating millions of young children with a variety of vaccine each year and hence इस तरीके से। So the correct option would be option number A. Next question.
आई होप सभी का आंसर आ चुका है। लेट्स चेक। धो, धो का मतलब हिंदी में होता है हालांकि, हालांकि four high risk groups have been prioritized to receive the vaccine. मतलब कि ये जो चार ग्रुप्स है इन्हें प्रायोरिटाइज, अ, किया गया, मतलब इन्हें प्रायोरिटी दी जाएगी। किसके लिए? वैक्सीन रिसीव करने के लिए, वैक्सीनेशन के लिए जो टीका लगवाया जाएगा। द फर्स्ट टास्क, पहला जो टास्क होगा is to register recipients on the CoWIN platform. आपको पता होगा ये कोविन प्लेटफॉर्म क्या है, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिस पर रजिस्ट्रेशन कर, करना होगा। ये जो कोविड की वैक्सीन है इसके लिए इस तरीके का यहाँ पर सेंस बन रहा है। तो यहाँ पर हालांकि वर्ड ये गलत यहाँ पर, अ, गलत समझ में आ रहा है, बिकॉज यहाँ बोला जा रहा है कि हालांकि चार जो ग्रुप्स है उन्हें प्रायोरिटी दी जा रही है वैक्सीन लेने के लिए, पहले उन्हें ये करना होगा। यहाँ पर ये जो वर्ड है धो, ये बिल्कुल भी यहाँ पर फिट नहीं हो रहा, इट शुड बी सिंस, क्योंकि ये जो चार हाई रिस्क ग्रुप है इन्हें प्रायोरिटी दी जा रही है, इन्हें प्रायोरिटाइज किया जा रहा है वैक्सीन लेने के लिए। लेकिन इसमें जो पहला काम होगा ये क्या होगा, हमें रजिस्टर करना होगा इस कोविन प्लेटफॉर्म पर। So it should be not though, it should be since. So the correct choice would be option number A. Next question. So let's check guys, as the plan is to vaccinate, कि ये जो प्लान है ये किस लिए, टू वैक्सीनेट, वैक्सीनेशन देने के लिए किन्हें, कितने लोगों को, 300 मिलियंस को, एंड एरर यहाँ पर ही बन जाएगा। It should be only million, millions नहीं आएगा बिकॉज यहाँ पर नंबर लग चुका है। 300 मिलियन, 400 बिलियन, ट्रिलियन सभी में एस नहीं लगेगा जब पहले नंबर आएगा। एंड इफ ये अगर नंबर यहाँ पर नहीं लगता तब ये मिलियंस बिल्कुल सही होगा, तब मिलियंस ही यूज करना होता है, लेकिन जब इसके पहले 300 आ जाता है तब, या फिर कोई नंबर आ जाता है 1 2 3 4 कोई भी नंबर, तब यहाँ पर एस लगाया नहीं जाता। It should be million, 300 million. जैसे कि आपने सुना होगा फोर थाउजेंड्स नहीं होता ना, फोर हंड्रेड्स भी नहीं होता है, हंड्रेड्स कर देते, फोर हंड्रेड्स होता है कि फोर हंड्रेड होता है, फोर हंड्रेड होता है, है ना। फाइव थाउजेंड्स नहीं होता है, फाइव थाउजेंड होता है। इसी तरीके से थ्री मिलियन होगा, मिलियंस या थ्री हंड्रेड मिलियंस नहीं होगा, यहाँ पर सिर्फ मिलियन होगा। सो एरर यहाँ पर बी पार्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। So let's check guys, this exercise should, ये जो एक्सरसाइज है, जिस एक्सरसाइज की यहाँ पर बात की जा रही है, शुड, शुड के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो शुड देयरफॉर लुक, देखिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई है, and look at to create additional storage capacity. अब यहाँ पर अगर बात करें तो ये जो लुक एट है, ये लुक एट यहाँ पर एक फ्रेजल वर्ब है, शॉर्ट में लिख देते हैं। यहाँ पर ये एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये जो एक्सरसाइज है, ये जो एक्शन है, जो है, जो भी चीज़ यहाँ पर की जा रही है, should therefore look at, and look at का मीनिंग यहाँ पर अगर बोला जाए तो इसका मतलब होता है टू थिंक अबाउट समथिंग, या हम कह सकते हैं कि to think about a subject carefully, carefully किसी चीज़ के बारे में सोचना, so that you can make a decision about it, ताकि आप उसी के बारे में कोई डिसीजन ले पाओ। सो यहाँ पर शॉर्टकट में अगर बोले तो हो जाएगा यहाँ पर think, okay, to think. So यहाँ पर बोला जा रहा है this exercise should therefore look at, मतलब कि सोचे, थिंक करे किसी सब्जेक्ट के बारे में। अब यहाँ पर देखेंगे लुक एट एक फ्रेजल वर्ब है एंड ये एट प्रीपोजिशन आया है एंड हमेशा याद रखना है कि कोई भी प्रीपोजिशन आएगा, प्रीपोजिशन के बाद कभी भी हम वर्ब का यूज नहीं कर सकते, कभी भी वर्ब का यूज नहीं कर सकते। वर्ब की प्लेस पर क्या होगा, हमेशा प्रीपोजिशन के साथ नाउन आएगा। एंड यहाँ पर अगर देखेंगे तो टू क्रिएट, एंड ये टू क्रिएट तो वर्ब हो गया ना, टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये बिल्कुल यहाँ गलत हो जाएगा। एंड बात करें इस क्रिएट वर्ड के नाउन फॉर्म की, तो ये क्या बन जाएगा यहाँ पर क्रिएटिंग। एंड ये इसे हम यहाँ पर कहेंगे क्या, इसे हम जेरंड कहते हैं। वर्ब की आईएनजी फॉर्म जब नाउन की तरह काम करती है, ये बन गया हमारा नाउन, क्योंकि अभी जैसे कि मैंने आपको बताया कि प्रपोजिशन के बाद हमेशा नाउन का यूज किया जाएगा, वर्ब नहीं आएगा। एंड ये तो इन्फिनेटिव हो गया, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। So it should be look at creating होगा, okay. So, uh, create additional storage capacity at this facilities to store millions. देखिए यहाँ पर मिलियंस आया, इससे पहले हमने जो डिस्कस किया था, क्योंकि यहाँ पर कोई भी नंबर यूज नहीं किया गया, इस वजह से ये मिलियंस है। अगर कोई नंबर यहाँ आ जाता five six seven hundred thousand कुछ भी, तब ये सिर्फ मिलियन होता, millions of COVID nineteen vaccine. So यहाँ पर जो एरर है ये बी पार्ट में है, बिकॉज प्रीपोजिशन के बाद नाउन आएगा, क्योंकि यहाँ पर ये वर्ब दिया है एंड वर्ब की नाउन फॉर्म होती है उसकी आईएनजी फॉर्म। Next question.
So check करते हैं यहाँ पर द प्रपोजल फॉर, प्रपोजल यहाँ पर नाउन है, इस वजह से आर्टिकल का यूज किया गया है। फॉर अ रिडक्शन, रिडक्शन में यहाँ पर ये भी टी आई ओ एन आया है, नाउन है, इसलिए आर्टिकल यूज किया गया है। इन दी लाइसेंस, किसमें लाइसेंस भी नाउन है, यहाँ पर देखिए द आर्टिकल का यूज किया गया है। Licence fee has been, has been क्या रहा है, on the back burner. Back burner मतलब क्या होता है, किसी टॉपिक को जब कंसिडर नहीं किया जा रहा है या वो पोस्टपोन किया जा रहा है या उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं ली जा रही है। सो ये जो बोला जा रहा है कि एक प्रपोजल दिया गया था कि जो लाइसेंस फी है इस लाइसेंस फीस में रिडक्शन किया जाए। देखिए यहाँ तक तो ये बिल्कुल सही था, in the licence fee has been on the back burner, ये बैक बर्नर में ही रहा है, इस मुद्दे को कंसिडर ही नहीं किया गया है। सो, क्या बोला जा रहा है, सिंस सिक्स ईयर्स। अब सिक्स ईयर्स क्या हमें निश्चित समय बता रहा है, पॉइंट ऑफ टाइम नहीं बता रहा है हमें, ये क्या बता रहा है, पीरियड बता रहा है कि ये जो, अ, बैक बर्नर में रहा है, सॉरी मतलब कि ये जो चीज़ है जिसे पोस्टपोन की जा रही है, कंसिडर ही नहीं की जा रही, कितने सालों से, छह सालों से। एंड हमें जब पीरियड पता चलता है तब हम सिंस का यूज नहीं करते, तब हम यूज करते फॉर। जिस तरीके ऐसे, हम्म, मतलब कि जैसे हमने कहा फॉर सिक्स ईयर्स, या मैंने कहा फॉर टू वीक्स, या मैंने कहा टू मंथ्स, इस तरीके से जब पीरियड बताया जाता है किसी भी एक्शन का तब हम यूज करते हैं फॉर का। एंड सिंस का यूज कब करते हैं, जब हमें पॉइंट ऑफ टाइम पता चलता है कि कब से, जब पॉइंट ऑफ टाइम हमें पता चलता है कि कोई चीज़ है ये कब से हो रही है। जैसे मैंने कहा सिंस 2008, या मैंने कहा सिंस मंडे, या मैंने कहा सिंस थर्टीन ऑफ अक्टूबर, इस तरीके से जब हमें पॉइंट ऑफ टाइम पता चलता है कि कोई एक्शन कब से शुरू हुई है, कब से चल रही है, तब हम सिंस का यूज करते हैं। एंड जब हमें पीरियड का पता चलता है तब हम यूज करते हैं यहाँ पर इस फॉर का, कि फॉर टू वीक्स के लिए, दो मंथ के लिए, दो सालों के लिए, चार सालों के लिए, इस तरीके से। So it should be for six years. So error is in part D here. Next question.
So let's check guys, India is one of the big single markets for audiences. Error यहाँ पर ए पार्ट में ही है। ये रूल हमने बहुत बार डिस्कस किया है। वन ऑफ दी जब भी आएगा, इसके साथ जो एडजेक्टिव आएगा, ये एडजेक्टिव हमेशा कैसा होगा, सुपरलेटिव फॉर्म में होगा, सुपरलेटिव डिग्री में होगा कह सकते हैं। एंड आगे यहाँ पर ये जो नाउन आता है, ये नाउन हमेशा कैसा होता है, प्लूरल होता है, क्योंकि यहाँ पर वन ऑफ द मतलब क्या होता है, किसी एक की बात की जा रही है, किसी एक की बात की जा रही है बहुत सारों में से। वन ऑफ द मतलब जब बहुत सारे नाउन्स है, ओके, बहुत सारी चीजें हैं या बहुत सारे लोग हैं, उनमें से जब किसी एक की बात की जा रही है, क्योंकि वन ऑफ द मतलब होता है किसी एक की बात की जा रही है बहुत सारों में से, तो बहुत सारे होंगे मतलब कि नाउन हमेशा प्लूरल आएगा। एंड एडजेक्टिव हमेशा कैसा होना चाहिए, सुपरलेटिव डिग्री का, tallest, biggest, highest, cleverest, most beautiful, most powerful, ऐसे। सो यहाँ पर देखेंगे India is one of the तो आया है, लेकिन यहाँ पर ये एडजेक्टिव तो बिल्कुल अपनी नॉर्मल फॉर्म में आया है। सो यहाँ पर इसका जो सुपरलेटिव बिग होता है, बिग का कंपैरेटिव यहाँ पर ये पॉजिटिव फॉर्म में आया है, इसे पॉजिटिव फॉर्म कहते हैं। बिग पॉजिटिव फॉर्म है, इसका कंपैरेटिव फॉर्म जो होगा ये बिगर हो जाएगा एंड जो सुपरलेटिव फॉर्म होगा ये बिगेस्ट होगा। सो यहाँ पर सुपरलेटिव एडजेक्टिव आएगा, इस वजह से ये बिग गलत हो जाएगा and it should be biggest. India is one of the biggest single markets and यहाँ पर आपने देखा नाउन आया है एंड नाउन यहाँ पर कैसा है, प्लूरल है, मार्केट्स दिया हुआ है। सो एरर ए पार्ट में होगा, किसके लिए, for audiences with an estimated 200 million. यहाँ पर देखिए मिलियन आया है एंड यहाँ पर 200 आया है, इस वजह से ये सिंगुलर है। अगर ये 200 नहीं होता तब ये मिलियंस होता। Okay, million cable and satellite household. So यहाँ पर जो एरर है ये ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर ए में है। Next question, So let's check in a diverse, diverse मतलब क्या होता है? डिफरेंट डिफरेंट कल्चर, मिलियो, इसका मतलब यहाँ पर होता है एनवायरनमेंट या जिसे हम कह सकते हैं बैकग्राउंड या बैकड्रॉप भी आप कह सकते हैं। सो, यहाँ पर मैं इसे लिख देती हूँ बैकग्राउंड या एनवायरनमेंट। ओके, इसका मीनिंग एनवायरनमेंट भी होता है। सो इन्हें डाइवर्स कल्चर मिलियो यहाँ पर बिल्कुल सही है। विथ अ, क्या बोला जा रहा है? With a vibrant public sphere, public sphere कैसा है? वाइब्रेंट है, बिल्कुल सही हो जाएगा। पब्लिक स्पीयर यहाँ पर ये एक नाउन की तरह काम करेगा एंड ये वाइब्रेंट एडजेक्टिव हो जाएगा। तो यहाँ तक तो बिल्कुल सही है। And a sport tradition, okay, यहाँ पर ट्रेडिशन देखिए नाउन है एंड स्पोर्ट भी क्या है? नाउन ही है। स्पोर्ट एक मतलब खेल को कहते हैं हम स्पोर्ट। सो नाउन के पहले नाउन तो नहीं आएगा, ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। नाउन के पहले हमेशा कौन सा वर्ड होता है? एडजेक्टिव होता है। ऐसा वर्ड जो नाउन को क्वालिफाई करे वो एडजेक्टिव। सो यहाँ पर अभी से हम इसे एडजेक्टिव बनाना है। सो स्पोर्ट का क्या बन जाएगा यहाँ पर? स्पोर्टिंग, है ना। With a diverse culture milieu, with a vibrant public sphere, public sphere vibrant है एंड कैसा ट्रेडिशन है? स्पोर्टिंग ट्रेडिशन है। There is a space for everyone and the best combination of technology and pricing will wins viewers favor. So error जो होगा ये ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर बी में होगा, बिकॉज ट्रेडिशन नाउन है एंड नाउन के पहले एडजेक्टिव आना चाहिए, ना कि नाउन के पहले कभी भी नाउन नहीं आता। So it should be sporting tradition. अब ये स्पोर्ट का आईएनजी फॉर्म लगा दिया तो ये एडजेक्टिव बन गया, जिसे हम यहाँ पर कहेंगे प्रेजेंट पार्टिसिपल। जब वर्ब की आईएनजी फॉर्म एडजेक्टिव की तरह काम करती है तब उसे हम प्रेजेंट पार्टिसिपल कहते हैं। Next question.
सो आई होप सभी को एरर मिल चुका है, क्योंकि यहाँ पर एरर जो है ये हमने already one of the previous questions में डिस्कस कर चुके हैं। सो देखते हैं, द स्ट्रीट आर्टिस्ट सतीश मुंजल, यहाँ तक तो सही है। Has been painting, has been के साथ वर्ब की आईएनजी फॉर्म, ये भी बिल्कुल सही है कि ये पेंटिंग करते आ रहा है this wall, this wall since कब से, पास्ट वन वीक से। एंड अभी जैसे कि मैंने आपको बताया था सिंस जो है ये हमें क्या बताता है, सिंस हमें निश्चित समय के बारे में बताता है, पॉइंट ऑफ टाइम के बारे में बताता है कि ये जो एक्शन है ये कब से शुरू हो रही है। एंड जो फॉर होता है ये हमें पीरियड बताता है, point of action, point of time, rather I would call this as point of action, कि किस पॉइंट से ये एक्शन हो रही है। एंड फॉर जो होता है ये पीरियड बताता है हमें किसी एक्शन के होने का। सो, यहाँ पर देखेंगे सिंस दी पास्ट वन वीक, एक वीक से करते आ रहा है ना, तो यहाँ तो हमें क्या पता चल रहा है, टाइम पता चल रहा है ना कि कितने, अ, मतलब कि कितने पीरियड के लिए काम कर रहा है ये एक हफ्ते से। It should be for past one week. अगर ये होता है कि सिंस मंडे या सिंस जनवरी या सिंस, अ, लास्ट मंथ इस तरीके से, तो तब ये यहाँ पर सिंस सही होता, क्योंकि यहाँ पर वन वीक क्या पीरियड है कि एक हफ्ते से हमें टाइमिंग का पता चल रहा है, they, uh, therefore it should be for here not since. So error जो है ये सी पार्ट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सो यहाँ पर अगर बात करें अ प्राइवेट कंपनी, यहाँ पर कंपनी के लिए आर्टिकल ए का यूज किया गया है, प्राइवेट यहाँ पर एडजेक्टिव की तरह काम करेगा। इज वन ऐसी विच, विच मतलब कंपनी के लिए यूज किया गया है, विच रेस्ट्रिक्ट कर देता है ट्रांसफर ऑफ शेयर्स। देखिए ऑफ प्रीपोजिशन है, शेयर्स आया है, शेयर्स नाउन है, एंड डज नॉट इनवाइट, जो कि इनवाइट नहीं करता किसे, द पब्लिक टू सब्सक्राइब, और जो, अ, इनवाइट नहीं करता पब्लिक को, नॉर्मल लोगों को, to subscribe its share. And error D part में है, बिकॉज सब्सक्राइब के बाद हमेशा याद रखना है सब्सक्राइब टू होता है, ओके, है ना।
हमेशा सब्सक्राइब के बाद टू का ही यूज़ किया जाता है। Please subscribe to the magazine, subscribe to the channel, इस तरीके से। सो एरर जो है ये ऑप्शन नंबर डी में होगा। Next question, so let's check. It is time we design intelligent question papers that respect competence rather than just memory. So यहाँ पर देखेंगे एरर ए पार्ट में है, बिकॉज जब भी ये फ्रेज आता है इट इज टाइम या इट इज हाई टाइम और इट इज पीक टाइम, इसके बाद सीधा सब्जेक्ट होना चाहिए एंड सब्जेक्ट के बाद सीधा वर्ब की सेकेंड फॉर्म। मतलब कि ये जो सेंटेंस होगा, अगर ये इस फ्रेज से शुरू हो रहा है या फ्रेज आ रहा है, इसके बाद जो सेंटेंस होगा या जो वर्ब होगी वो हमेशा किसमें होगी, सिंपल पास्ट में। एंड सिंपल पास्ट में क्या होता है, वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है। सो, यहाँ पर अगर देखिए, देखिए इट इज टाइम आया है एंड इट इज टाइम के बाद सब्जेक्ट, तो यहाँ पर सब्जेक्ट वी है, सब्जेक्ट मतलब जिसके बारे में बात कर रहे हैं, ही वी शी इट जो भी है वो सब्जेक्ट आया, लेकिन यहाँ पर डिजाइन तो अपनी फर्स्ट फॉर्म में आई है, बेस फॉर्म में आएगी है, इट शुड बी डिजाइंड क्योंकि इसका सेकंड फॉर्म यूज किया जाएगा because of this phrase it is time. So I hope आप समझ गए होंगे, एरर ए पार्ट में ही होगा। Next question.
सो यहाँ पर अगर बात करें for the past one week, for the past one week मतलब ऐसा वीक जो अभी जस्ट हुआ है, मतलब कि ये जो पिछला वीक था। People had stop working out of their houses, मतलब कि उन्होंने घर से निकलना बंद कर दिया। यहाँ पर ये बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि बात की जा रही है पास्ट वन वीक की, मतलब अभी ये जो हफ्ता गया है, अभी ये जो, अ, वीक गुजरा है, इसी की बात की जा रही है ना, तो अभी की बात की जा रही है, ये तो पास्ट परफेक्ट होगा। एंड हैड के साथ स्टॉप नहीं, स्टॉप्ड आएगा क्योंकि हैज हैव एंड हैड के साथ हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। सो यहाँ पर हो जाएगा for the past one week people have stopped working, मतलब लोगों ने काम करना बंद कर दिया है, कर दिया था नहीं, क्योंकि अभी की बात की जा रही है ना कि ये पिछले वीक से लोगों ने काम करना बंद कर दिया है, निकलना बंद कर दिया है घरों से, fearing a sudden attack. So यहाँ पर जो एरर होगा ये ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर बी में होगा। So guys, this was all about today's session. Thank you very much. My name is Neelam. Do like, share and subscribe my videos. Thank you very much.